हेलो दोस्तों स्वागत है आपका इस ट्रीड रॉन श्टॉप में दोस्तों इस पिटो बे हम डिसकस करेंगे 14 नौंबर के सभी important current affairs और इस पिटो के last में मैं आपसे दो questions भी पूछूँगा जिसका answer आपको comment box में बताना रहेगा और आप इस पिटो की PDF इस पिटो के description से download कर स ये मौरिसस के प्राथान मंत्री बने है यह है प्रबिन्थ जगननात और अभी तक भी ये मौरिसस के प्राथान मंत्री थे तो ये फिर से मौरिसस के प्राथान मंत्री बन गए है प्रबिन्थ जगननात और पात ये मौरिसस की तो मौरिसस की रास्थानी पोर्ट लुइस अगल अप्षनिक किस राज में बाल दिवस के उसर पर सिसू सुरक्षा मुबाइल एप की शुरुआत होगी तो बाल दिवस ये 14 नॉम्बर को मिना जाता है तो बाल दिवस के उसर पर सिसू सुरक्षा मुबाइल एप शुरू करेगा असम असम का बाल अधिकार समरक्षड आयोग बाल दिवस के उसर पर सिसू सुरक्षा मोबाल एप लॉंज करेगा और ये असम लॉंज करेगा तो मैं आपको असम के बारे में बता देता हूँ असम के स्थापनविती 15 अगस्त 1947 को असम के रास्थनिय देशपुर असम के मुख्य मंत्री हैं सर्बानंद सोनो वाल असम के राज़ेपाल हैं जगदीश मुखी असम के प्रमुख राष्ट्रे पार्क एवं वनिज्यू अभ्यरड हैं असम में काजी रंगराष्ट्रे पार्क मानश राष्ट्रे पार्क और पोभी दोरा वनिज्यू अभ्यरड हैं असम के प्रमुख लोकनिरते हैं बिहू, नटपूजा, खेल गोपाल और कली गोपाल असम का प्रमुख मंदिर है कामाख्या मंदिर जो की असम के गुवाहट्टी में इस्तित है अगल अपने बिश्यू निमोनिया दिवस कब मना जाता है तो बिश्यू निमोनिया दिवस ये हर साल बारा नॉमबर को मना जाता है निमोनिया के उपचार और रौक ठाम के बारे में जागुता पैदा करने के लिए हर साल 12 नोमबर को बिश्यो निमोनिया डिवस के रूप में मनाते हैं निमोनिया ये लंग्स की बीमारी होती है तो कई बार एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि निमोनिया में सरीर का कौन सा अंग प्राभावित होता है तो आप ठ्यान रखिए निमोनिया में लंग्स प्राभावित होते हैं और यह जो इस पार 200 निमोनिया दिवस 12 नॉमबर को मिना गया इसकी थीम क्या है तो इस पार की थीम है healthy lungs for all healthy lungs for all इस पार की थीम है अगला अप्षिने किस राच में इस्थित सुरंगा बावडी को न्यूर्क के एक गैर सरकारी संगठन द्वारा 2020 की 200 इसमारकों की निगरानी सुची में रखा गया है तो सुरंगा बावडी ये करनाटक में है तो करनाटक के सुरंगा बावडी को न्यूर्क के एक गैर सरकारी संगठन द्वारा 2020 की 200 इसमारकों की निगरानी सुची में रखा गया है नियुआर्क का एक गैर सरकारी संगठन है जिसका नाम है वर्ड मॉनुमेंट्स फंड तो नियुआर्क के एक गैर सरकारी संगठन वर्ड मॉनुमेंट्स फंड ने सुरंगा बाउडी को 2200 इसमारकों की निगरानी सूची में रखा है सुरंगा बावडी इसका निर्माड सोलवे सताबदी में बीजापुर के आदिल साही वंस के आदिल साह फ़स्ट ने कराया था और इसका निर्माड करनाटक के बिजेपुरा में पानी की आपूर्ती करने के लिए किया गया था और बात विए करनाटक की तो करनाटक की रास्थानी बैंगलॉर करनाटक के मुख्यमंत्री है बी-एस येदी उरप्पा और करनाटक के राज़ेपाल है वजूब भाईवाला करनाटक की राजभासा है कन्नड अगलबश नि भारतिये इस्टेट बैंक की आर्थिक अनुसंथान टीम ने बित्ये वर्ष दो-जार बीस के लिए भारत की जीटीप को 6.1 प्रतिसत से घटा कर कितना कर दिया है तो इसका एंस ओप्संडी 5 प्रतिसत तो भारतिय स्टेट बैंक की आर्थिक अनुसंधन टीम ने बित्य वर्ष 2020 के लिए भारत की GDP को 6.1 से घटा कर 5 प्रतिसत कर दिया है यानि कि पहले 6.1 प्रतिसत अनुमानित किया था तो अब इसको घटा कर 5 प्रतिसत कर दिया है और बात ये भारतिय स्टेट बैंक की तो भारतिय स्टेट बैंक के स्थापना का भूई थी भारतिय स्टेट बैंक के स्थापना भूई थी एक जुलाई 1955 को और इसका मुख्याले है मुंबई में और वर्तमान में भारतिय स्टेट बैंक के चेर्मेन है रजनीश कुमार दोस्तों ये प्रश्ण यहां पर गलत लिखावा है लिखने में थोड़ी सी गलती हो गई है यहां पर लिखावा है कि बांगले देश में भारत के अगले उच्चायुक्त कौन होगे तो सही प्रश्ण इस तरह से होगा कि बांगलादेश ने भारत में अपना अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया है तो इसका सेंसर उप्चन ने मुहम्मत इम्रान को यह है मुहम्मत इम्रान तो बांगलादेश ने मुहम्मत इम्रान को भारत में अपना अगला उच्चायुक तुन्यूक किया है और बात रिये बांगलादेश की तो बांगलादेश की रास्थनी है ढाका बांगलादेश की करनसी है टका बांगलादेस के राष्ट पती हैं अब्दुल हामिद और बांगलादेस की प्राथान मंतरी हैं सेख हसीना अगलप्ष ने 2020 में संगाई सयोग संगठन के राष्ट प्रमुकों की उन्नीसवी परिसत की मेजपानी कौन करेगा तो इसकी मेजपानी करेगा भारत 2020 में संगाई सयोग संगठन के राश्ट प्रमुकों की 19 वी बैठक की मेजपानी भारत करेगा और इसका अयोजन नई दिल्ली में होगा और संगाई सयोग संगठन के राश्ट प्रमुकों की अठारवी बैठक तहां पर हुई थी अथारवी बैठक अभी नॉम्बर 2019 में उज बैकिस्तान की रास्थानी तास्कंद में हुई थी जिसमें भारत की ओर से रक्षा मनतरी राजना सिंग ने भाग लिया था तो इसकी 58 बैठक तास्कंद में हुई थी और इसकी उन्नीसवी बैठक 2020 में भारत के नई दिल्ली में होगी और बात हुए संगाई सहयोग संगिठन की तो इंगलिस में इसको बोलते हैं संगाई कॉपरेशन और्गनाईजेशन सौट में इसको बोलते हैं SCO तो SCO के स्थापनवती 2001 में SCO का मुख्याले बीजिंग चाइना में और SCO के महासचु हैं ब्लादिमीर नोरोव भारत SCO में 2017 में सामिल हुआ था अगलाप्ष ने केंद्रिय मंत्री मंडल ने किस राज में राष्ट पती सासन की सिफारिस की है तो इसका एंस उप्सन भी महाराष्ट में अभियाली में महाराष्ट के राज्यपाल भगस सिंग कोश्यारी ने महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाए जाने की सिफारिस की है और इनकी सिफारिस को राष्ट पती रामनात कोबिन ने अपनी मंजूरी दे दी है तो अब महाराष्ट में तीसरी बार राष्ट पती सासन लगेगा महाराष्ट में पहली बार 1910 में राष्ट पती सासन लग हुआ था और उसके बाद 2014 में दूसरी बार राष्ट पती सासन लगा था और अब तीसरी बार महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगेगा दोस्तों राष्ट पतिसासन अनुच्छेद 356 के तहत लगता है और बात हुए महाराष्ट की तो मैं आपको महाराष्ट के बारे में बता देता हूँ महाराष्ट के स्थापना हुई थी एक मईई 1960 को और गुजरात के स्थापना भी एक मईई 1960 को हुई थी महाराष्ट की रास्थनिय मुंबई महाराष्ट की मुख्यमंत्री है देवेंद्र फड़नवीस महाराष्ट की दोस्तों देवेंद्र फड़नवीस उन्होंने अभियाली में इस्तिफा दे दिया है तो अभी महाराष्ट का कोई भी राजेपाल नहीं है यहां पर यह पुराना लिखावा है तो अभी महाराष्ट का कोई भी राजेपाल अभी महाराष्ट का कोई भी मुख्यमंत्री नहीं है महाराष्ट के राजेपाल है वगज सिंग कोश्यारी महाराष्ट के प्रमुक लोकनिर्ते हैं लावडी, तमासा और नक्टा, महराष्ट के प्रमुख बांध है, महराष्ट में जाएकावाडी बांध, यह गोताफरी नदी पर बना हुआ है, और महराष्ट में कोइना बांध, यह कोइना नदी पर बना हुआ है, महाराष्ट के प्रमुख राष्ट्य पार्क है महाराष्ट में संजय गांती राष्ट्य पार्क गूगामल राष्ट्य पार्क चंदौली राष्ट्य पार्क नौगाउ राष्ट्य पार्क और तडोबा राष्ट्य पार्क महाराष्ट की प्रमुख जीले है महाराष्ट में लोनार चील और रनकला चील महाराष्ट में चिले हैं 36 चिले महाराष्ट के प्रमुक अस्थान है महाराष्ट में एलोरा गुफा हैं अजन्ता गुफा हैं गेटवे ओफ इंडिया बीबी का मगबरा त्रिम्बिक केश्वर मंदिर और कानहेरी गुफाएं अगल अप्ष ने देश के पहले हाथी इसमारक का अनावराण खां किया गया तो देश के पहले हाथी इसमारक का अनावराण किया गया है उत्तर प्रदेश के मतुरा में और अब ही कुछ महीने पहले मतुरा में हाथियों के लिए पहला जल चिकित साले भी खोला गया था तो देश के पहले हाथी इसमारक का अनावरण मतुरा में क्या गया है दोस्तों अब बात करते हैं कल के प्रशनों की तो कल्म ने आपसे पहला प्रशन पूछा था किस राजिकी सरकार ने डीजल से चलने वाले और्टो डिक्सा पर प्रतिपंथ लगा दिया है तो इसका सेंसर था बिहार ने और दूसरा प्रशन था प्रतेक वर्श बिधिक सेवा दिवस कब मनाय जाता है तो इसका सेंसर था नो नौमबर को और लगभग सब ही लोगों ने इन दोनों प्रशनों का सही अंसर दिया है और आज आपके लिए पहला प्रशने बिस्व आर्थिक मंच की पचासवी वार्शिक बैठक कहां आज जित होगी और आज आपके लिए दूसरा प्रशने टाटर लिटरिचर लाइफ टाइम अचीफमेंट पुरसकार 2019 से किसे सम्मानित किया जाएगा तो इन दोनों प्रशनों का एंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो दोस्तों अमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आ हो तो आप इस वीडियो को लाइक और सेर करना मत पूलिए और अगर आपने भी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कलीजिए तो दोस्तों मिलते हैं कल सुभा इसी टाइम पर तब तक के लिए गुड़ पाई एंड टेक कियर